आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो हमें क्वेश्चन में दे रखा है कि एक लेंथ है sonometer wire की, वो कितनी है? 0.75 मीटर। उसकी डेंसिटी दे रखी है हमें और हमें बोला है कि वो इतना स्ट्रेस झेल सकता है, ठीक है, without exceeding the elastic limit. हमें बताना है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कितनी होगी जो प्रोड्यूस होगी, ठीक है। तो अब हम देखते हैं फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या होता है। Fundamental frequency in a wire is equal to, अगर न्यू नॉट हमारी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है उसका फॉर्मूला होता है one by two times of L root of T by nu, ठीक है। हम सबको डिफाइन करते हैं। हमारा न्यू नॉट हुआ फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, ठीक है। एल हमारा हुआ length of wire, length, T हुआ हमारा टेंशन इन वायर, ठीक है, टेंशन, और न्यू हमारा हुआ मास पर यूनिट लेंथ, जिसको हम बोलते हैं मास डेंसिटी भी, ठीक है। तो हमें निकालनी है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, हमें उसके लिए पता होना चाहिए एल, टी और न्यू। हमें इसमें से क्या क्या पता है? हमें लेंथ पता है, हमें टी नहीं पता और हमें न्यू नहीं पता, ठीक है। तो हम ये दोनों निकालते हैं। अब देखो टेंशन क्या होता है? Tension is nothing but stress into area of cross section, है ना। क्योंकि स्ट्रेस क्या होता है? स्ट्रेस होता है हमारा, because as stress is equal to tension upon area, है ना। तो हम इससे ये निकाल सकते हैं ना। तो हम टेंशन वाली चीज़ को अभी सब्सटीट्यूट करेंगे, हमारे पास स्ट्रेस तो है, ठीक है, एरिया तो नहीं है, ठीक है। अब हम न्यू को देखते हैं, न्यू की बात करते हैं। न्यू क्या होता है? Mass per unit length, mass per unit length, इसको हम लिख सकते हैं, मास को हम लिख सकते हैं कैसे? Density into volume upon L, है ना। अब वॉल्यूम क्या होता है? वॉल्यूम होता है एरिया टाइम्स लेंथ, तो इसको हम लिख सकते हैं rho A L by L, L L cancel हो जाएगा, ये न्यू है, तो nu is equal to rho times of A, है ना। तो हम ये वैल्यू सब्सटीट्यूट करते हैं, तो हम बोल सकते हैं nu naught is equal to one by two times of L root of, अब क्या क्या हमारे पास, टी क्या था हमारा, stress into area upon rho times of area, area area cancel हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बचा, हम निकाल सकते हैं nu naught is equal to one by two times of L root of stress upon rho, है ना। तो हम देखते हैं इससे क्या हमारा आंसर आएगा, हमारा आएगा nu naught is equal to one by two times of L क्या था हमारा, एल हमें दे रखा है 0.75 मीटर, ठीक है, तो 0.75, ठीक है, इंटू स्ट्रेस, स्ट्रेस कितना दे रखा है हमें, स्ट्रेस दे रखा है हमें Nine eight point one into ten to the power eight, ठीक है। तो eight point one into ten to the power eight upon rho, rho हमें कितना दे रखा है, रो हमें दे रखा है nine into ten to the power three, ठीक है, nine into ten to the power three, ठीक है। तो इससे हम निकालते हैं हमारा न्यू नॉट क्या आएगा, mu naught is equal to one by one point five root of ये और ये कैंसिल हो जाएंगे, ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा जीरो पॉइंट नाइन, ठीक है। तो हम इसको बोल सकते हैं nine into ten to the power four, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं mu naught is equal to three by one point five into ten to the power two, three और वन पॉइंट फाइव कैंसिल हो जाएंगे, वन हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, which gives out mu naught is equal to two hundred hertz, which is the answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।